नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे हाइड्रोसील की दवा के बारे में। हाइड्रोसील यानी कि ऐसे मेडिकल कंडीशन कि जिसके अंदर पुरुषों के जो अंडकोश होते हैं उसके अंदर पानी जमा होता है और उसके कारण उसकी जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसको हम ऐसा कहते हैं कि इन्फ्लेमेशन हुआ है, वहाँ पे स्वेलिंग देखने को मिलती है टेस्टिकल्स के अंदर। तो ये प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए जो दवाइयाँ यूज़ होती है, अलग अलग जो कंडीशंस यूज़ होती है, तो उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे कि किस तरह से हम उसका सही इलाज कर सकते हैं। तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है, दवाइयों के बारे में सीखना है, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं हाइड्रोसील के बारे में। तो हाइड्रोसील जो एक ऐसे मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर पुरुषों के अंदर उनके जो टेस्टिकल्स होते हैं, जो अंडकोश होते हैं, उसके अंदर पानी भरता है और उसके कारण क्या है कि उसकी साइज जो है वो बढ़ने लगती है और उसको हम कहते हैं कि स्वेलिंग देखने को मिलता है टेस्टिस के अंदर या फिर सूजन देखने को मिलती है टेस्टिकल्स के अंदर। तो यहाँ पे जो शब्द है उसको समझते हैं कि हाइड्रोसील के अंदर दो वर्ड्स है। हाइड्रो का मतलब होता है वाटर या फिर फ्लूइड, और जो सेले है या फिर जो सील है उसका मतलब होता है स्वेलिंग। तो इस तरह से हाइड्रोसील जो वर्ड है पूरा उसका मतलब ये होगा कि फ्लूइड भरने के कारण जो है वो स्वेलिंग हो जाती है और ये जो स्वेलिंग है वो स्पेशली पुरुषों के अंदर उनके अंडकोश के अंदर जो है वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पे जो आप डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कि ये वाला जो अंडकोश है वो हेल्दी है कि जिसके आसपास जो है वो पानी जो है वो प्रॉपर नॉर्मल मात्रा में है, और ये वाले साइड के आप देख सकते हैं कि जहाँ पे हाइड्रोसील की कंडीशन जो हम कहते हैं तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्लूइड जो है वो हमें देखने को मिलता है। तो इसी के कारण क्या होता है कि जो अंडकोश होती है उसकी साइज़ जो है वो इस तरह से जो है वो बढ़ जाती है और काफ़ी सारा जो है वो कॉम्प्लिकेशंस होता है पेशेंट को। तो अब जानते हैं कि ये प्रॉब्लम होने के रीजंस क्या है। तो अलग अलग रीजंस है, जैसे कि इंजरी होना, pressure, inflammation, infection, sexual transmitted infections या फिर पुअर पर्सनल हाइजीन, ये सब अलग अलग रीजंस रहते हैं। तो इंजरी के अंदर हम देखें तो स्पेशली समझो कि आपको लोअर एब्डोमेन या फिर जो टेस्टिकल्स के एरिया में मानो कि किसी तरह से इंजरी होती है, वहाँ पे प्रेशर आता है, तो भी आपको ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। दूसरा एक रीज़न बनता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस, तो उसके रीज़न से भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। तीसरा रीज़न मेन ये है कि इन्फेक्शन, कि बैक्टीरिया के कारण समझे कि आपको इन्फेक्शन होता है या फिर जो पैरासाइट्स वगैरह होते हैं उनके कारण आपको इन्फेक्शन हुआ है, तो वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी वहाँ पे जो है वो पानी भर सकता है और वो एरिया के अंदर सूजन आ जाती है।
फिर एक और रीज़न है कि पर्सनल हाइजीन, कि अगर आप अच्छे से साफ सफाई नहीं रखते तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो एक पर्सनल हाइजीन भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होती है। तो ये सब रीजंस बनते हैं हाइड्रोसिल्स होने के। अब समझते हैं उसके सिम्टम्स क्या है कि अलग अलग सिम्टम्स। पहले तो ये है कि वहाँ पे सूजन आ जाती है, जो स्क्रोटम का जो मेन एरिया कहते हैं हम, तो वहाँ पे पानी जो बढ़ता है, फ्लूइड जो जमा हो जाता है, उसके कारण उसकी साइज़ बढ़ जाती है, स्वेलिंग देखने को मिलती है। और जैसे जैसे उसकी साइज बढ़ती जाती है और स्वेलिंग बढ़ने लगता है, वैसे पेशेंट को जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो दर्द होता है। फिर काफ़ी अनकंफर्टेबल जो है वो फील करते हैं आप ये प्रॉब्लम के कारण, और टेस्टिस के आसपास आपको काफ़ी हैवीनेस जैसा जो है वो फील होता है। तो ये सब अलग अलग सिम्टम्स है कि जैसे मैंने अभी बात की कि जो पानी भर जाता है, साइज़ जो इस तरह से बढ़ जाती है कि जिसके कारण पेशेंट जो है वो काफ़ी अनकंफर्टेबल जो है वो फील करता है। तब बात होती है कि इसका डायग्नोसिस कैसे होता है। तो प्राइमरी फिजिकल एग्जामिनेशन से भी डायग्नोसिस हो सकता है और डिटेल में चेक करने के लिए अल्ट्रासाउंड स्कैन भी किया जा सकता है कि अल्ट्रासाउंड स्कैन करने से एग्जैक्ट पता चलता है कि कितनी मात्रा में पानी भरा हुआ है और कितना और कौन से एरिया में पानी जो है वो भरा हुआ है। अब बात करते हैं उसके ट्रीटमेंट की कि किस तरह से ये कंडीशन को हम मैनेज कर सकते हैं, कैसे उसका इलाज कर सकते हैं। तो इलाज के लिए सबसे पहला ऑप्शन ये बनता है कि आपको टेस्टिकल सपोर्ट जो है वो पहनना चाहिए। कि जो मेन रीज़न ये है कि टेस्टिकल्स में सूजन आ जाती है और उसके कारण आप काफ़ी हैवीनेस फील करते हैं, तो उनको सपोर्ट देने के लिए आपको टेस्टिकल सपोर्ट्स पहनना होता है। किस तरह से आप जो है वो इसको पहन सकते हैं कि जिससे टेस्टिकल्स को अच्छे से सपोर्ट मिलता है और दर्द वगैरह कम होता है और ज़्यादा जो सूजन होती है वो भी धीरे धीरे कम होने लगती है। फिर दूसरा है कि आपको ध्यान ये रखना है कि अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो आपको हैवी वेट जो है वो लिफ्ट नहीं करना है। ये खास आपको ध्यान रखना है कि आप वजन ना उचके और अच्छे से जो है वो पेशेंट को रेस्ट करना होता है। तो कोई भी ऐसा काम आपको नहीं करना होता कि जिससे जो है वो आपको लोड पड़े, प्रेशर आए, और अच्छे से आपको जो है वो रेस्ट करना चाहिए। एटलीस्ट आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए और उसके बाद के समय में भी आपको अच्छे से रेस्ट करना चाहिए कि जिससे ये प्रॉब्लम जो है धीरे धीरे ठीक हो जाए। अब आगे बात करते हैं दवाइयों के बारे में। तो दवाइयों में सबसे पहले आप ले सकते हैं चंद्रप्रभा वटी करके जो मेडिकेशन आती है वो आप ले सकते हैं कि जो अलग अलग फार्मा कंपनी से हर्बल्स में जैसे कि डाबर है, झंडू है, तो उसके ये टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं। तो ये दो टैबलेट आपको खास लेनी होती है दिन में दो बार, एक सुबह लेते हैं और एक रात को लेते हैं, और वो भी मिल्क के साथ लेना होता है। और ध्यान ये रखना है कि दो टैबलेट्स के बीच में एटलीस्ट आपको आठ से लेकर दस घंटे का टाइम इंटरवल रखना होता है।
आगे बात करते हैं हाइड्रोनिल करके होम्योपैथिक ड्रॉप्स आते हैं। तो ये यहाँ पे एक देख सकते हैं कि 56 नंबर के जो ड्रॉप्स है हाइड्रोनिल करके कि जो 30 एम के क्वांटिटी में अवेलेबल होते हैं। तो ये ड्रॉप्स को यूज़ कैसे करना है, तो आपको क्या करना होता है कि 10 से 15 ड्रॉप्स जो है वो एक कप जितने पानी में लेना होता है और ये पानी जो है वो थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए और उसको आप जो है वो दिन में तीन बार लेते हैं और एटलीस्ट छः घंटे का टाइम इंटरवल पे ये मेडिकेशन आपको लेनी होती है। फिर इसी तरह से एक और ऑप्शन मिलता है आपको होम्योपैथी के अंदर हाइड्रोसिल को ट्रीट करने के लिए। तो डब्ल्यू एल फिफ्टी थ्री करके यहाँ पे आप ड्रॉप्स देख रहे हैं, उसको भी सेम आपको यूज़ करना है कि 10 से 15 ड्रॉप्स आप गुनगुना पानी में डालो, एक कप जितना पानी लेना होता है और वो आप दिन में तीन बार ले सकते हैं। अब आगे बात करते हैं एंटीबायोटिक्स के कि समझो कि किसी को हाइड्रोसिल का प्रॉब्लम हुआ है और ये होने का रीज़न बैक्टीरियल इन्फेक्शन से या फिर सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन से हुआ है और आगे रिस्क है कि वहाँ पे और ज़्यादा पानी भर सकता है, वहाँ पे पस फॉर्मेशन हो सकती है, तो उसको ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक्स लिए जाते हैं। जैसे कि सिफाड्रॉक्सिल का यहाँ पे एक ऑप्शन बनता है कि एक टैबलेट जो है वो दिन में एक बार या फिर ज़रूरत पड़ने पर दिन में दो बार भी पेशेंट लेते हैं और ध्यान ये रखना है कि दो टैबलेट्स के बीच में एटलीस्ट आठ घंटे का आप टाइम इंटरवल रखें। उसी तरह से दूसरा एक ऑप्शन बनता है डाई इथाइल कार्बामेजिन का, तो ये भी खास एंटीबायोटिक्स के साथ पेशेंट को लेनी चाहिए। तो इसके भी एक टैबलेट या फिर दो टैबलेट लिए जाते हैं और सेम जैसे सिफाड्रॉक्सिल आप यूज़ करते हैं उसी तरह से आठ घंटे के टाइम इंटरवल पे आप उसका दूसरा डोज जो है वो ले सकते हैं। फिर बात आती है पेन किलर्स की, कि अगर काफ़ी ज़्यादा दर्द भी हो रहा है पेशेंट को, कि समझो कि काफ़ी ज़्यादा सूजन वहाँ पे हो गई है, उसके कारण दर्द हो रहा है, तो दर्द को ठीक करने के कोई पेन किलर आप ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कॉम्बिनेशन एक देख रहे हैं कि पैरासीटामोल है, सेराटियोपेप्टिडेज एंड एसिक्लोफेनेक है। तो ये कॉम्बिनेशन क्या करेगा कि सूजन भी कम करेगी, दर्द भी कम करेगी। अगर समझो कि आपको बुखार जैसा भी रहता है हाइड्रोसिल के कारण, तो उसको भी ठीक करने में आपको मदद करेगी। फिर दूसरा ऑप्शन है एंटीबायोटिक में कि अगर समझो कि आगे के एंटीबायोटिक सिफाड्रॉक्सिल आपको सूट नहीं हो रही या फिर वो नहीं ले पाते, तो आपके पास सेफिक्सिम का भी ऑप्शन रहता है सेफालोस्पोरिन्स में से। तो टैक्सिम ओ करके आप एक प्रोडक्ट देख सकते हैं और उसके अंदर पोटेशियम क्लेवुलेनेट भी कॉम्बिनेशन में है। तो ये जो टैबलेट्स होते हैं दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकते हैं। फिर बात आती है एक और एंटीबायोटिक के ऑप्शन की, वो है ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल की। तो ये कॉम्बिनेशन भी आप ले सकते हैं। उसके अलावा इरिथ्रोमाइसिन जो है वो एंटीबायोटिक के अंदर, तो उसके एक टैबलेट दिन में दो बार या फिर आप दिन में एक बार जो है वो ले सकते हैं। इरिथ्रोमाइसिन भी समझो सूट ना हो रहा है तो आपके पास एजिथ्रोमाइसिन का ऑप्शन रहता है कि 500 सौ में आप यूज़ करें तो दिन में एक टैबलेट आप ले सकते हैं और उसके 250 mg का भी आपके पास ऑप्शन रहता है कि ये जो टैबलेट है वो दिन में दो बार जो है वो आप ले सकते हैं।
अब बात आती है कि अगर एंटीबायोटिक्स पेशेंट ले रहा है, पेन किलर्स ले रहा है, तो उसके कारण उसको एसिडिटी वगैरह हो सकती है, पेट में एसिड जो है वो ज़्यादा बन सकता है, तो वो ना हो या फिर वॉमिटिंग वगैरह ना हो, पेट में कोई अनकंफर्टेबल फील ना हो, इसलिए ओमिप्राजोल या फिर उसके साथ जो कॉम्बिनेशन में डोमपेरिडोन है ले सकते हैं। कि जैसे कि यहाँ पे एक हम प्रोडक्ट देख रहे हैं नोगासिड डी करके, तो वो पेशेंट ले सकता है। और उसको इस तरह से लेना होता है कि एक टैबलेट लेनी होती है खाना खाने के तीस मिनट पहले, कि जिससे आपके शरीर के अंदर एसिड का प्रोडक्शन कम होगा और जो दवाइयों के साइड इफेक्ट्स जो है वो कम हो सकती है। फिर जब आपका हाइड्रोसिल ठीक हो जाता है तो वो रिकवर होने के बाद कई बार क्या होता है कि एंटीबायोटिक्स ली होती है, पेन किलर्स ली होती है, तो आपके शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी हो जाती है, कमजोरी जैसा कई बार आप फील करते हैं, तो उसको दूर करने के लिए रिकवर होने के बाद जो आप कोई भी मल्टीविटामिन या फिर मल्टी मिनरल कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। जैसे कि आप एक जिंकोविट करके जो हम प्रोडक्ट देख रहे हैं वो आप ले सकते हैं कि जिससे आपके अंदर फिर से स्टेमिना जो है वो बना सकता है और कमजोरी वगैरह हो तो ठीक हो सकती है। तो ऐसे ही समझो कि डिटेल में सीखना है आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.